नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, crackpariksha में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं लेकर आया हूं संविधान के टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि संविधान से बार-बार पूछे जाते हैं। हम चलते हैं प्रश्न की तरफ। भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती, तो ऑप्शन है जन्म के द्वारा, जन्म के द्वारा प्राप्त की जा सकती है भारतीय नागरिकता, देशीकरण के द्वारा भी प्राप्त की जा सकती है, और किसी भूभाग में सम्मिलित सम्मिलन के द्वारा, यानी कि अगर आप भारत की ज़मीन खरीद लेते हैं तो वहाँ की आपकी नागरिकता मिल जाती है। लेकिन यह है चौथा ऑप्शन कि भारतीय बैंक में धन जमा करके, तो ये भारतीय बैंक में धन जमा करके आप भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें जो कह रहा है कि भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त कर सकते, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि भारतीय बैंक में धन जमा करके। हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा जो अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कहा जाता है, यानी कि कह रहा है कि निम्नलिखित में से, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी समझा जाता है, यानी who among the following is considered as the first law officer of the government of the India. तो हम आपको बता दें जो महान्यायवादी होता है, जिसे हम लोग कहते हैं अटॉर्नी जनरल, यानी कि ए जी अटॉर्नी जनरल, यानी कि महान्यायवादी, उसे भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी समझा जाता है। हम आपको बता दें जो महान्यायवादी होता है, अटॉर्नी जनरल होता है, वो भारत का सरकारी वकील होता है, भारत का सरकारी वकील होता है। और इसका जो मतलब इसका जो उल्लेख है सेवेंटी सिक्स आर्टिकल में, सेवेंटी सिक्स आर्टिकल में इसका उल्लेख है, यानी कि छिहत्तर अनुच्छेद में, छिहत्तरवां अनुच्छेद में महान्यायवादी के बारे में पूरा वर्णन किया गया है। हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता निर्बंधित की जा सकती है। तो देखिए क्या होता है, जो आर्टिकल होता है उन्नीस, उन्नीस में ये कहा गया है कि सभी को अ, वाक एवं अभिव्यक्ति यानी कि प्रेस की स्वतंत्रता, यानी कि बोलने की स्वतंत्रता, भाषण देने की स्वतंत्रता है। लेकिन इसमें और अगर वही चीज़ कहा गया है कि उन्नीस एक में, उन्नीस ए, उन्नीस सॉरी उन्नीस दो में ये कहा गया है कि देखिए कहीं कहीं क्या होता है कि मतलब आप ऐसा भाषण नहीं दे सकते, आपको ऐसी स्वतंत्रता नहीं है कि आप ऐसा भाषण नहीं दे सकते हैं कि किसी को दुख पहुँचे, किसी को नुकसान हो, किसी को चोट पहुँचे और या फिर किसी के धर्म की हानि हो। तो इसका मतलब कह रहा है कि restriction upon the freedom of the speech and expression can be exposed under which article. तो which article, तो नाइनटीन का टू, यानी कि उन्नीस का दो, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा। तो हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा जो अगला प्रश्न है ये है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपाधियों का अंत करता है, यानी कि उपाधियों की समाप्ति करता है, यानी कि which article of the Indian constitution abolish titles, means उपाधियों का। जैसे पहले गांधी जी को मिला था महात्मा की उपाधि और रविन्द्रनाथ टैगोर को मिला था आ, कि मतलब कि नाइटहुड की उपाधि, उस तरीके से मतलब ये कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा आर्टिकल्स है जिसमें उपाधियों का उपाधियों को समाप्त कर दिया गया। तो देखिए वो है आर्टिकल नंबर 18। 18 आर्टिकल में क्या कहा गया है कि उपाधियों की समाप्ति कर दी गई है, यानी कि टाइटल्स की एबॉलिशमेंट कर दी गई है। तो हम आपको एक बताते हैं कि 14 से लेकर 18 तक याद करने का एक तरीका याद रखिए। विधि जाति सब एक समाना, विधि जाति सब एक समाना, छूत अछूत उपाधि अंताना। मतलब ये 14, ये 15, ये 16, ये 17 और ये 18। देखिए विधि जाति सब एक समाना, छूत अछूत उपाधि अंताना, मतलब सभी नागरिकों का विधि की समानता दी जाएगी, विधि की समानता यानी कि नियम सभी के लिए समान रहेंगे। जाति मतलब राज्य के किसी भी नागरिक को जाति, धर्म, लिंग इत्यादि के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। और सोलहवां में है विधि जाति सब एक समान, यानी कि अवसर की समानता होगी। छूत अछूत उपाधि अंताना, यानी कि छूत अछूत यानी कि अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया सत्रह में। उपाधि अंताना यानी कि उपाधियों का अंत कर दिया गया। आपको ये ट्रिक बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो इसमें कह रहा है कि अनुच्छेद उपाधि मतलब कौन सा अनुच्छेद उपाधियों का अंत करता है, तो उपाधि अंताना अठारह। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी हो जाएगा अनुच्छेद अठारह। हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा जो अगला प्रश्न है कि विधानसभा के अध्यक्ष को अपने पद की शपथ कौन दिलाता है। तो देखिए इसमें कह रहा है कि विधानसभा के अध्यक्ष को, विधानसभा के अध्यक्ष को कौन दिलाता है, तो जो विधानसभा का अध्यक्ष होता है वो कौन होता है, यानी कि विधानसभा का अध्यक्ष होता है विधानसभा सचिवालय का जो पीठासीन होता है वो अध्यक्ष होता है। तो उसको शपथ कौन दिलाता है, तो राज्यपाल दिलाता है। कौन दिलाता है, राज्यपाल दिलाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा। हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा जो अगला प्रश्न है कि कुटीर उद्योगों के विकास संबंधी जो सलाह है वो किस अनुच्छेद के तहत है, यानी कि कुटीर उद्योगों के विकास संबंधी जो सलाह है किस अनुच्छेद के तहत है, तो वो है आर्टिकल नंबर 43 यानी कि अनुच्छेद तिरालीस। हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा जो अगला प्रश्न है कि जो भारत की संचित निधि से धन निर्गम पर नियंत्रण किसका रहता है। देखिए कह रहा है कि अधिकृत मंत्री नहीं, अधिकृत मंत्री नहीं, भारत के वित्त मंत्री, भारत के वित्त मंत्री का भी मतलब कि उस पर कंट्रोल नहीं रहता। नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग का नहीं, कैग का भी उस पर नियंत्रण नहीं रहता। तो उपरोक्त में से किसी का नहीं, यानी किसका रहता है तब, यानी कि इसमें से तो हो जाएगा उपरोक्त में से किसी का नहीं, तो रहता किसका है? तो यानी कि भारत की संचित निधि पर संसद का, किसका रहता है? संसद का रहता है पूरा कंट्रोल, संसद का। हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा जो अगला प्रश्न है कह रहा है कि संविधान में मूल कर्तव्यों को जिसकी सिफारिश पर सम्मिलित किया गया है वह कौन है? यानी कि fundamentals duties were fundamental duties were incorporated in the constitution on the recommendation of, किसके रिकमेंडेशन से? यानी कि स्वर्ण सिंह समिति के रिकमेंडेशन से, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा। हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा जो अगला प्रश्न है कि मुख्यमंत्री पद आवश्यक है कि वह विधानसभा का सदस्य हो, यदि नहीं है विधानसभा का सदस्य तो उसे कितने दिनों के भीतर होना आवश्यक है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा छः महीने के भीतर उसे विधानसभा का सदस्य होना ही पड़ेगा। हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा जो अगला प्रश्न है कि संविधान की ग्यारहवीं सूची, जो ग्यारहवीं अनुसूची है, उसमें पंचायत से संबंधित कह रहा है कि पंचायत से संबंधित कितने विषय हैं। तो देखिए आप लोग ये जानते हैं कि अनुसूचियाँ कितनी होती हैं, बारह होती हैं। तो उन बारहों को याद करने का एक तरीका है, क्या है आप पहले सुन लीजिए। विवेसरा, विवेसरा पांचवी छठवीं एस सी एस टी, सुभाभू दल पंचानगर, सुभाभू दल और पंचानगर, पंचानगर ग्यारहवीं बारहवीं के लिए है। तो इसमें यही पूछ रहा है कि संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायत से संबंधित कितने विषय हैं। तो पंचानगर यानी कि ग्यारहवां जो आर्टिकल है, ग्यारहवां जो अनुसूची है वो है पंचायत से, और बारहवां जो है नगर निगम से। तो देखिए इसमें पंचायत है अनुसूची ग्यारहवें में, लेकिन उसमें कह रहा है विषय कितने हैं, टोटल सब्जेक्ट उसमें कितने हैं पंचायत में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उनतीस, यानी कि ट्वेंटी नाइन पूरे सब्जेक्ट हैं पंचायत से अनुसूची ग्यारह में।
वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।